तो कोगा बाइडी कैच सो यार तो भाई लोग आज अपने बात करेंगे कवीर सिंग मूवी के बारे में और आज मैं कवीर सिंग मूवी क्यों पर अपना honest review दूँगा और honesty दूँगा अगर बाइड दे दिया तो हम में ओ टेक्निकल चनल में अंतर क्या रहेगा तो और सबसे बेले तो आपको ये मताना चांगा कवीर सिंग मूवी मुझे परसनली बहुत अच्छी लगी देखिए लिटरली में मूवी से वगरे नहीं देखता हूँ पर देखिए मुवी का सीन ऐसा कि इसमें शाहिध कपूर यानिकी जो लिट रोल में शाहिध कपूर उसको थोड़ा सा बजीनदार दिखाया गया है इस कंपेरे टू ही जिसमें मेरे क्यां सकोई भराएं नहीं है क्योंकि इस movie के डारेक्टर नहीं थोड़ी सी कोशिश करती जो कि हमारे अधर के डारेक्टर नहीं करते यानि कि थोड़ी सी reality दिखाने की वाई हमारी Indian वॉलिवूड नहीं कोशिश करती नहीं और अगर कोई करेगा तो उससे offend होना तो बनता है न यार नहीं सीरियस नहीं जो भी लड़कें इस movie से offend हो रही है इनको जाके आप key end का दिखाओ वी ready wedding दिखाओ ये खुश हो जाएंगी और जो लड़कें यह बोल रहे हैं कि इस movie ड्रक को promote किया जा रहा है या फिर alcohol को promote किया जा रहा है यही लड़कें पब में जाके चार बोतल बोतका पर डांस करती ही नजर आती है तो यार सबसे पहले तो मैं इस movie की theory clear करते हैं जिससे लड़कियां offend हो रही है sorry feminist लड़कियां offend हो रही है चला भई देख अब मैं क्या करता हूँ अब इस movie में लड़के को थोड़ा सा बत्तमीज तरीके के दिखाये गया है और वो भी उसके attitude से relate करके दिखाये गया है हाँ उसकी बत्तमीज मूवी में आगे चलके बड़ी है और वो क्यों बड़ी है मैं आपको समझा देता हूँ किया जिसको अपनी दुनिया मानी वो इसको धोका दे जाएगी तो वो दुनिया की क्यों इज्जत करेगा जब उसका कोई ट्रस्ट करेगा तो वो कैसे कि रिस्पेक्ट करेगा अब अगर आप फैमिनिस्स चोदाब ने फ्रिक्स तो पड़ी होगी समझने की कोशिश करो जिस लड़के ने लड़की से प्यार किया उसको अपनी दुनिया मानी है वह लड़की उसको धोका दे जाएगी तो वो माभेन की इज्जत की माभेन करेगा अब आई बात समझ में कैसे दिया आपको है एदी अच्छा और जितनी भी लड़कियों को डंप दिखाया गया या फिर गलत तरीके से दिखाया गया तो मेरी बहनों पड़ी लिखी तो होगी गूगल कर लेना जाके सर्च रेजल्ट में एक बार लड़कियों लड़कियों का रेशियो देख लेना कि प्यार में होता आप उसे खृरीद देते एसी चीज रिष्टों में भी होती है लड़की को इसपावाली कंडिशन सिर्प लड़कियों पर लागू होती है इस मुवी से वही लड़कियों ओफेंड हुए जो सोनंग कपूर का अपना आइडल मानती है और अगर कोई सनीलियों के डिस्रिस्पेक्ट कर देता है तो ओफेंड हो जाती है अरे शरम करो नहीं इन फैमिनिस लड़कियों कि ने एक बात बहुत जादा खास होती है इनके इसाफ को दिखाता नहीं परेगा कि यार देखो मेरे पास हीरा है मेरे पास हीरा है वो इस हीरे को अपनी अलमारी में समाल के रखेगा और security reasons ऐसा तो ही नहीं कि हीरा चलके कि किसी और के पास चला जाए अगर नहीं बलकि यह हो सकता है कि उस हीरे को कोई और चुरा ले मतलब उसको तो हीरे पर शक नहीं उसको दुनिया पर शक है तो यही कंडिशन वो अपनी बंदी यानि की गर्फ्रेंट के साथ करता है वो लड़की को इसलिए नहीं रुखता है कि उसको लड़की को पर शक है या उसकी freedom चीडना चाहता है उसे दुनिया पर वरोसा नहीं है और वो तुम लेकिन अगर किसी ने इनक्यूप पर ओपिनियन दे दिया तो इनका जलता है क्या कमेंट सेक्शन डिसलाइक बटन यह सब तुमारा है वीडियो बनाना मेरा काम तायो छलाना तुमारा काम अब तुम चाहते हो कि तो ससे फैमिनिस्स सोच से बाहर आओ, रियलिटी में जीना सीको, कुछ इंडियन कल्चर से उनको फॉलो कर लो, कब तक बाहरी सोच को अपने दिमाग में बठाए रखोगे, कूल नहीं दिखते हो, यह बात मैं तुमको समझाना चाहता हूँ, बाकि परसनल ही मुझे किसी से भी कोई करेंगी सपोर्ट में है, आजकल का ये ट्रेंड और गावर्मेंटी तो है फ्रेंड, पर चिस लड़के से पूछोगे, 11, 11, 3, 2 से, अब सबसे सादर नीड है, आर में फो में